जैसा कि आप देख रहे हैं इस वक्त यहाँ पर मैं अपने मोबाइल फोन के dialer पैड में आ गया। तो यहाँ पर आपको dialer पैड के background में एक लड़की का photo दिख रहा होगा। तो जैसे ही यहाँ पर मैं कंटेक्ट में जाऊंगा तो यहाँ पर भी आपको background में एक लड़की का photo दिख रहा होगा। तो आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कैसे आप भी अपने मोबाइल फोन के dialer पैड के background में इस तरीके से लड़की का photo सेट कर सकते हैं। आप चाहे तो अपना भी लगा सकते हैं या अपनी गर्लफ्रेंड का भी photo लगा सकते हैं। तो dialer पैड में photo सेट करने के लिए आपको सबसे पहले dialer पैड से बैक आना होगा। ये आ गया मैं dialer पैड से बैक। तो जैसे ही आप भी अपने dialer पैड से बैक आएंगे तो सबसे पहले यहाँ पर मैं आपको दिखाऊंगा अपने मोबाइल फोन के dialer पैड को ओपन करके। तो जैसे ही मैं ओपन कर दूंगा तो जैसा कि आप देख रहे हैं इस वक्त यहाँ पर मेरे मोबाइल फोन के dialer पैड के background में आपको कोई भी photo नहीं दिख रहा होगा। तो जैसे ही मैं कंटेक्ट में जाऊंगा तो यहाँ भी आपको background में कोई भी photo नहीं दिख रहा होगा। तो अब मैं आपको लाइव प्रूफ के साथ अपने मोबाइल फोन के dialer पैड के background में photo सेट करके दिखाने वाला हूँ। तो dialer पैड में photo सेट करने के लिए आपको यहाँ से dialer पैड से बैक आना होगा। तो जैसे ही बैक आएंगे तो दोस्तों यहाँ पर आपको एक छोटी सी एप्लीकेशन की जरूरत पड़ने वाली है। टोटल तीन एमबी की एप्लीकेशन होने वाली है और उस एप्लीकेशन की खास बात यह है उस एप्लीकेशन में आपको कोई भी ऐड देखने को नहीं मिलेगी और ना ही आपको उस एप्लीकेशन में कोई अकाउंट बनाने की जरूरत है। एज आप जैसे ही उस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करेंगे, टोटल तीन एमबी की एप्लीकेशन है, जैसे ही आप इंस्टॉल करेंगे तो इंस्टॉल करने के बाद जैसे ही आप ओपन करेंगे तो आपको कोई भी जीमेल आईडी से वहां साइन इन करने की जरूरत नहीं, कोई भी अकाउंट बनाने की जरूरत नहीं। आपको डायरेक्ट से photo लगाना है, उसको सेव करना है, बस आपके dialer पैड के background में photo आ जाएगा। तो क्या है उस एप्लीकेशन का नाम, टोटल तीन एमबी की एप्लीकेशन है। तो उस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने के लिए आपको प्ले स्टोर पर जाना होगा। तो जैसे ही आप अपने प्ले स्टोर पर जाएंगे तो यहाँ पर आपको सर्च वाले आइकन पर सर्च करना होगा D E S I G N E R, आपको designer T double O L S, आपको डिजाइनर टूल लिख के सर्च कर देना होगा। तो जैसे ही आप डिजाइनर टूल लिख के सर्च करेंगे तो आपके सामने दूसरा आ जाएगा डिजाइनर टूल प्रो के नाम से। तो आपको इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर देना। जैसे कि आप देख रहे हैं मैंने आपको बताया था टोटल तीन एमबी की एप्लीकेशन है, टोटल तीन एमबी की एप्लीकेशन है, वन मिलियन प्लस डाउनलोड है। तो आपको इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर देना। मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल कर करके मुझे यहाँ पर ओपन का ऑप्शन दिखा रहा है। तो दोस्तों जैसे ही आप अपने मोबाइल फोन में इस एप्लीकेशन को डिजाइनर टूल प्रो के नाम से इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करेंगे तो इस ऐप का आपके मोबाइल फोन में कुछ ए टाइप का लोगो देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फोन में इस डिजाइनर टूल प्रो एप्लीकेशन को क्लिक करके ओपन कर देना। जैसे ही आप ओपन करेंगे तो जैसे कि मैंने आपको वीडियोस के शुरू में बताया था इस ऐप में आपको कोई भी अकाउंट बनाने की जरूरत नहीं। आप जैसे ही शुरू में इंस्टॉल करेंगे तो क्लिक करेंगे तो आपके सामने डायरेक्ट इस तरीके से ओपन होकर आ जाएगी। आपको कोई भी अकाउंट बनाने की जरूरत नहीं। तो आपको नीचे तीन ऑप्शन देखने को मिल रहे होंगे, कलर पिकर का, ग्रिड ओवरले का, मॉकअप ओवरले। तो आपको तीसरा ऑप्शन है मॉकअप ओवरले के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप तीसरे ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको दो प्लस के निशान देखने को मिल रहे होंगे। पहला आएगा पोर्ट्रेट, दूसरा आएगा लैंडस्केप। तो आपको पोर्ट्रेट वाले पहले प्लस पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप पहले प्लस पर क्लिक करेंगे तो जो भी आपको परमिशन मांगा आपको अलाउ कर देनी है। तो जैसे ही आप परमिशन को अलाउ कर देंगे तो आप अपनी गैलरी में आ जाएंगे। तो गैलरी में आने के बाद आपको जिसका भी यहाँ पर photo सेलेक्ट करना होगा उस photo को ले लेंगे। तो आपको गैलरी पर आने के बाद जिसका भी आपने अपने photo background में लगाना होगा उस लड़की या लड़के का photo ले लेंगे। तो जैसे ही यहाँ पर मैंने लड़की का photo लिया तो लड़की का photo लेने के बाद आपको ऊपर दिख रहा होगा ऑप्शन मॉकअप ओवरले। तो आपको मॉकअप ओवरले का ऑप्शन जो ऑफ है उसको एनेबल कर देना, यानी कि ऑन कर देना। तो जैसे ही आप ऑन कर देंगे उसके बाद आपको दूसरे प्लस के साथ नीचे दिख रहा होगा सेटिंग्स का आइकन। तो आपको सेटिंग्स के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप सेटिंग्स के आइकन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको पहला ऑप्शन मिलता है ओपेसिटी का। तो आपको ओपेसिटी ये काम की यहाँ पर मैंने हंड्रेड परसेंट कर दी, तो आपको ओपेसिटी को हंड्रेड परसेंट करना है। दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पर ओपेसिटी को हंड्रेड परसेंट करेंगे तो हंड्रेड परसेंट करेंगे तो आपको कोई भी कंफर्म कोई भी सेव करने की जरूरत नहीं, आपको नीचे से डायरेक्ट से बैक आना है। बैक आने के बाद ये आ गया हम बैक। तो जैसे ही बैक आ जाएंगे अब हम चेक करने वाले हैं हमारे क्या मोबाइल फोन के dialer पैड के background में photo सेट हुआ या नहीं हुआ। उसको चेक करने के लिए आपको अपने मोबाइल फोन के dialer पैड को ओपन करना है। तो जैसे हम अपने मोबाइल फोन के dialer पैड को ओपन करेंगे देखिए आपके सामने लाइव प्रूफ के साथ हमारे मोबाइल फोन के dialer पैड के background में लड़की का photo आ गया। तो जैसे हम कॉन्टैक्ट में जाएंगे तो यहाँ पर भी आपको background में लड़की का photo दिख रहा होगा। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आप भी जो अपने मोबाइल फोन के dialer पैड के background में photo सेट कर सकते हैं। ये थी छोटी सी इन्फॉर्मेशन। वीडियो अच्छी लगी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you.